कि बैसिकली हमने स्टार्ट किया था कि हम स्लेंड्री कल विवा इस जीज को बेटा हम सिलेंड्री कल विवाई आप ही क्या हो यह पुछ अप्रिक का नाम अलगतर इसे भी शक्ता है ओ एक्जियल वी इसे डाइट लाइन्स बेट दाओ एक्जियल इस तरीके से पूछ सकता है तो भी वेटा वो शेलेंड्रिकल वेवगाइड के अंदर आपके कुछ और ये जो शीलेंड्र है ये ऐपका अलों जैड आपका एकस्टेंड रहेगा ये जो आपके जो प्रोसक्श्चिन है इस मिलग इक सर्कлемठ विलगो में कुछ सक्षान है and this uniform cross section this thing is R vector and this angle is 5M okay so R phi and Z these are the R phi Z these are the coordinates to describe this slider okay फिर बेटा मैंने आपको कुछ बाते होर बताई थी कि अगर मैं equation की बात करू equation of electric field electric field एंड मेगनेटिक फिल्ड मेगनेटिक फिल्ड इतना काम बिटा में लाश्ट क्लास में करवा चुका था एक पर दीक ले रहा हूं तो हमारी एक्वेशन कुछ इस तरीके से निकल के आई तो बिटा डैल ट्रांस्वर्स कंपोनेट का स्केर और इस इस वी कैसी स्केर एल इस इ नोपेटा इस तो बी इस एक्वल टू जिरू ओके नौ बिसिकली अगर में बात करूं यहां पर कि हमारा के सी स्केर कितना था तो इसकी वैल्यों मरी ओमेगा स्केर माइनस सी स्केर माइनस के स्केर इस तरीके से आई थी यहां पर प्रोप्रोगेशन गुटता है एंड इस सुलूशन की अगर मैं बात करूं कि सुलूशन इस एक्वेशन तक क्या आएगा तो मैंटा सुलूशन इस तक क्या आएगा देखेंगे क्या आएगा थाहिं चाहिए आपके सामने निकल के आया था है था ही क्योंस का तो मैंने बताया था कि E निकल के आएगा R beta R phi और Z की फोम में और उसका expression होगा E of R phi और E की power r eta K Z minus omega t और B का expression होगा R phi Z B as a function of R and phi और यह propagate कर रहा है along Z direction these are the solution of this equation उस equation में दो चीज़ें यूज हुई थी बैटा एक तो डेल्टी का स्केर डेल्टी स्केर इतना होता है वन बाई आर कर्ली बाई कर्ली आर कर्ली आर प्लस वन बाई आर स्केर कर्ली स्केर अपन कर्ली फाइल स्केर इसको हम टांस्वर्स कंपोनेंट ऑफ लापलास ओप्रेटर कहते हैं जो आपका स्लेंड्रिकल कोडिनेट में आया है तो एम क्या है हमारा मोटीव क्या है यह सुल्ड़े इस पूरे टोपिक में जैसा कि हम पहले भी डिसकस करते आएं मोटीव यह है कि हम इस कैसे मिकालें तो इसके लिए हम अलग-अलग चीजहों का यूज करेंगे मै Text कर conviction तो हमारा पूरे टोपिक का मोटीव क्या है अगर मैं मोटीव की बात करो तो मोटीव बेटा यह है कि तू फाइंड हमें क्या फाइंड करना है यह मिल जाएंड हमें एंड पी आर फाइज इन वे उगाई इन वे उगाई अब हम यह यह और फाइज और पी आर फाइज कैसे निकाले तो यह कैसे निकाले इन तरीके से निकालेंगे तीन काम करेंगे सबसे पहले Maxwell Equation का यूज करेंगे Maxwell Equation का यूज करेंगे और Maxwell Equation का यूज करके कुछ रजल्ट्स निकालेंगे After that, हम equations of electric field and magnetic field use करेंगे, जो equation हमारे निकल के आई है, del square e plus kc square e is equal to 0, del t square b plus kc square b is equal to 0, इनका यूज़ करेंगे, and third, हम boundary condition का यूज़ करेंगे. इन टीन काम करके, maximal equations का यूज़ करके, in equations का यूज़ करके, boundary conditions यूज़ करके, e, r5 और b, r5 निकार दाऊंगा, उसको मैं यहाँ पर put कर दूँगा, and I get e and b, मुझे यह मिल जाएगा. तो Maxwell equations से ही कहानी को सुर्वात करते है, boundary conditions, basically क्या है बेटा, कि the electric field on the boundaries are 0, and the magnetic field का जो normal component होता है, at the surface of the boundary is 0, these are the boundary conditions which were used, तो ऐसा कुछ हम काम करेंगे, अब हम Maxwell equations से सबसे पहले, r5 और b, r5 की values को निकालने की खोसिस करता हो, उसके बाद, बेटा, equation of electric field and mechanical field का यूज़ करूँगा, boundary conditions का यूज़ करूँगा, and finally, बेटा, हम result तक पहुच जाए, तो स्टार्ट करते है, Maxwell equations से, तो Maxwell equations से, अगर मैं स्टार्ट करूँ, कानी को, अगसश़ अग्द गाए, देखे, हम ए, है हम तो, हम चैंज़ एकीशन, ते सिआ है मश् specially एक्वेश़, धर We can say, the third, that is a curl of E, सब्सक्राइब इसके इस्तेमाल करेंगे इंको मैं यूज करके आपको समझाऊंगा अब देखेगा सब्सक्राइब इसके तीन कंपोनेंट होंगे E-R, direction is R-cap, E-5, direction is 5-cap, E-Z, direction is Z-cap. Similarly, magnetic field के भी तीन वेक्टर होंगे, B-R, R-cap, B-5, 5-cap, and B-Z, Z-cap. Okay, मिना, we have these components. Actually, E-R, E-5, E-Z, B-R, B-5, B-Z, अगर अवारे पास आ गया, तो भी गे टोटल E and B, अमिल जाता है. Now, अगर मैं करल की बाद करो, करल अफ एक का फर्मुले की बाद करो, तो दे करल अफ एक का फर्मुला जो है, पिटम मैं अब बताता हूं, आपको कैसे निचल क्याएगा, इट इस 1 by R, R-cap, R-5-cap, and Z-cap, करली by करली R, करली by करली I, करली by करली Z, E-R, R-E-5, सबसे पहले इक्वेशन नंबर वन का इस्तमाल करते हैं और वहां से कुछ इक्वेशन को निकालने की कोश्टे से करते हैं कैसे हमने इस इक्वेशन को तक पहुंचे ज़र इसको अच्छे स्टीपने सो उसे एक्वेशन होन विटा करल ऑफ इस बेसिकली इप्वल डू माइनस कर लेवी भी अगर इसके इसके क्वेशन करों तो मेरी निक्वेशन का बनीगे है विटा 1 by r, r cap, r phi cap, z cap, curly by curly r, curly by curly phi, curly by curly z, e r, r e phi, or e z. and this thing is equal to minus curly by curly t, v r, r cap, v phi, phi cap, and v z, z cap. यह मेरे पास famous equation आजाएगा. अब थोड़ा से कहां और करते हैं, बेटा. हम r, r के component को, phi, phi के component को, z, z के component को आपस में relate करते हैं. तो क्या मिलेगा जड़ा देखते हैं. तो equation number 1 की बाद करता हूं मैं. अगर मैं r cap के components की बाद करते हैं. देखना, बेटा, क्या आएगा? 1 by r, तो बेटा, बाहर है. 1 by r, curly e z by curly r, देखना, बेटा, अच्छी से. minus curly e r by curly z. मेरी खाल से पीटा, ये फिस्ट रम आएगी? पीटा, देखो ना? sorry, r cap लेंगे, तो 5 आएगा, sorry, sorry, mistake कर देखना, अगर मैं r cap वाली चीज़ देखता हूं, तो that is the curly e z by curly 5 minus curly r e 5 upon curly z. ये चीज़, बेटा, मेरे पास निकल के आएगी? देखना, प्रीज रिक्वर ये याद्टी का, हाजी? ये सर्ट, इस इक्वर डो, minus curly by curly T, बी आर, ये तो बेटा, आपके r component आगया, r component के साथ आपने जो बराबरी की दोनों के, तो ये r component निकल के r, मतलब यहाँ से एक famous equation निकालने की courses करोगा, बेटा, मैं, 1 by r, curly ez by curly 5, minus, देखो बेटा, इसमें curly by curly z के respect में कर रहा हूं, तो बेटा, जो आर है, वो एक constant की तरह, treat किया जाएगा, तो वो आर भार आ जाएगा, और भार आने के बाद, नीचे 1 by r के साथ को कट जाएगा, तो इसम्पली कर्ली e i by curly z is equal to minus curly vr by curly t, यह मेरे पास बेटा, पहली equation आलाती है, पिजिस equation को एक बता हैं से देखे, this is my first equation, क्या नाम दिया बेटा, मैंने आप तक कोई equation नाम दिया, first lady or second lady, यह equation number third का a part मेरे पास को बेटा, प्लीज देखो, यह equation बनती है क्या, अंजी, बताओ बेटा, similarly बेटा, दूसरी equation में, अगर मैं common लूँ, r5, तो 1 by r, और क्या आता है, बताओ, उस में थोड़ा उल्टा कर दो, आप है, ना बेटा, जैसे कि इस वाले चीज़ को लोग के जवाब हैं, तो याद करो, बेटा, second by term लेते हैं, तो बाहर आता है, minus r5, आता है ना, उस minus को मैं अंदर adjust कर रहा हूं, तो I think we get curly er by curly z, minus curly ez by curly r, देखना बेटा, यह term आईगी क्या, is equal to minus curly by curly t, and b5, और मेरे में पेटा, 5 cap, तो यहां से एगर थोड़ा सा सोल करूं, तो देखना, r cap सी r cap आपका कट रहा है, that is curly er by curly z, minus curly ez by curly r, देखना देखना, पक्का यही आएगा न, कोई mistake ना कर दियो, बिल्कुँ सही है, is equal to minus curly b5 by curly t, यह आपकी equation number 3 भी बेटा, पेटा, पीज चेकेट, क्या हमारे यही आएगा, कुछ हो रहाएगा, अंजी, यह सरी, यही आएगा, अब अगर मैं तीसरा component की बात करूं, z cap, तो z cap के साथ क्या आएगा, बिटा, देखना जरा, curly by curly r into r e5, बिटा, इसमें r बाहर नहीं होगा, और 1 by r भी सोरी साथ है, r बाहर नहीं होगा, क्यों नहीं होगा बिटा, क्योंकि curly by curly r के respect numbers का derivative per round, minus, can I go to the next term, curly by curly phi, or we can say that er, is equal to minus curly by curly t bz into beta z cap, मेरे खाज से equation बनी, बिटा, 1 by r, curly by curly r, r e5 minus 1 by r, curly er by curly i, is equal to minus curly bz by curly t, यह आपकी equation 3c बन चुकिये, प्लीज बिटा, think about it, और प्लीज चेक इट की यही equation बनेंगी या नहीं बनेंगी बिटा, प्लीज यह चीज़ां फिक बर देखिएगा, अजी बिटा, बताओ, अब हम चलते हैं बिटा, तो आगे मुह करते हैं बिटा, यह हमने बिटा, 3a, 3b, 3c हमने निकाल ली, अभी इन फ्यूचर हम इसका बैतरी में इसका माल करें, अब हम चलते हैं बिटा, आगे की equation की तरफ में प्रोशीड करता हुमें, from equation, from Maxwell equation number 2, from Maxwell second equation, बताव मैंसेसं नाम लिख ए और जो मैंसे बताना एक पर कारल ऑफ बताओ बताओ प्लीज क्या थी मैश्यल की अगली एक्वेस्टम बिटा करल अफ बी करल अफ बी इस इक्वल टू रड़ पार्मूला पुट करें तो मेर इठाल से वन बाई आ रड़ आगा रड़ और वी कन से दैट इस इस गरें R cap Phi cap Z cap Curly by Curly R, Curly by Curly Phi, Curly by Curly Z and Br R B Phi and B Z is equal to 1 by C square Curly by Curly T E R R cap E Phi Phi Cap E Z Z cap यह आपकी बेटा equation कोई सबस्ची कन चुकिए अगेन बेटा बोई R cap और Phi Cap और Z cap के components को हम रेलेंट करेंगे इसके साथ चलो बेटा करते है तो सबसे पहले R cap की component को अगर हमने compare किदा तो पहली टरम मेरे बेटा ही 1 by R Curly B Z by Curly Phi बेटा अच्छी बात यह सारी की सारी बोई equation आएंगी बस E की जगर B होगा और B की जगर E होगा ओके अगे क्या आएगे बेटा minus बता तो पीज Curly R B Phi by Curly Z और बेटा 1 by C square Curly E R by Curly T This is our famous equation इस equation को थोड़ा सा अच्छा रूप अगर मैं कूँ तो पहला क्या बढ़ा 1 by R Curly B Z by Curly Phi minus Curly by Curly Z कर रहा हूं तो R एक constant की प्रेट करेंगे तुस आर को मैं भाहर लेके आ सकता हूं और वो 1 by R के साथ कट जाएगा कि सिंपली क्या बच्छा हैगा Curly B Phi by Curly Z is equal to 1 by C square Curly E R by Curly T I think बेटा मेरी ये equation मुझे मिलेगी देखना बेटा ये मिली गया हां जी इस equation को मैं अलग नाम देता हूं बेटा 4 A 4 B 4 C लेटा हूं clear बेटा अगर मैं 5 वाले कंपोनेट को एक साथ करो बेटा तो 1 by R जो 7 है बेटा सब के और वेटा 5 वाले दूसरे वाले कंपोनेट में 12 माइनस आता है उस माइनस को मैं पहले से अंदर एड़ेस्ट करता हूं तो मेरे ख्याल से पहली टर्म ही आएगी बेटा देखना अपोन जेड माइनस करनी बीजेड बाई करनी आठ बेटा यह सारा काम हम दूसरी बार कर रहे हैं सारा का सारी काम में एक आपके रैक्टगुलर व्यवकइड रिफ में करवा लिए जब एक बर सिलेंट्रेकल व्यवकइड माइनस करली बीजेड बाइ करली r is 1 राक स्क्राण कॉर्यर ऐ फाई फाई सब्सक्न करते हैं मैं जैने वही और आगे करली बाई करली आर आर बीफाई माइनस करली बी आर पाई करली टाफाइट इस एक्वाइल टू वन बाई सी स्केयर करली इजड बाई कर देट इस थाड़ एक्वेशन का तो यूज नहीं करते हैं हम ओपर वाली दो-डोट इक्रसंट कर के काम करते हैं तो चलो करते हैं कहांद हो तो यह क्या है कमरें बटा बैक्वन पाई आर कांड़ on by से Curly Vr by Curly 5 is equal to 1 by C square, Curly E Z by Curly T and this is my equation 4C. यह equation 4C बने तो यह हमने 4A, 4B, 4C और वो equations को निकाला. मेर बटा देखो प्लीज आपको यह चीज समझने आई या नही आई? अजी, बताओ बेटा, यहां तक कर लिया? अब थोड़ा सा काम और करते हैं इसके अंदर, मैं एक बर बेटा इन सारी equations को एक साथ लेकर आता हूँ. मैं अगरी एक मिनिट के अंदर इन equations को एक साथ से कराता हूँ बेटा. मैं तो 3A, 3B, 3C and 4A, 4B, 4C को एक साथ हम लिखते हैं एक मिट के लिए. यह देखिएगा, यह एक क्वेस्टन थी मेटा, मैं इनको इनको फॉप भी करने कोसेस करता हूँ वकर हो जाएं तो यह आनसर. यह दो आनसर. यह दो नहीं हो पाया, अम दुबारा लेक लेकते हैं एक वर मेर को बताओगे को बच्चा, हांजी, को बच्चा वेटा, थार्ड ए, थार्ड भी, थार्ड सी और यह एक क्वेस्टन प्लेज मुझे बताओं. हांची क्या बढ़ी, बताओ वेटा, एक्क्यूवेशन नमबर 3D, 3D, 3C जो अमने निकाली, यह देखो, यह इपर कर देखता हूँ चलो, सो देखेगा, अब हम इसमे थोड़ा सा बेटाइं को थोड़ा से और रजल्ट्स के तरफ करवाता हूँ और तो छच्छे से इसको को कनवर्ट करता हूँ एक अच्छी सी फोम के अंदर, देखना वो फोम क्या है, हमने आपको पहले भी बताया था, मैं फिर भी बता देता हूँ बिटा, जैसे मेरा B का एक्स्प्रेशन आया था, बिटा, कुछ भी, B not e की पावर आईटा, KZ माइनस ओमेगा टिक, इस अगर मैं इसको करूँ, तो मेरे क्या है बताना, हाजी, e की पावर आईटा, KZ माइनस ओमेगा टिक, पर बिटा, साथ में क्या है, आईटा की, आजे है नि, आजे, मतलब अगर मैं इसको Z के रस्पेक्ट में करता हूँ, B को, तो मेरे पास आईटा, इनको के स्क्रम साथ आ अगर B पर ओपरेट करेगा, similarly, अगर E पर ओपरेट करेगा, तो इसकी आईटा के रस्पेक्ट में करता हूँ, अगर मैं इसको T के रस्पेक्ट में करता हूँ, बेटा, KZ माइनस ओमेगा T, तो T के रस्पेक्ट में अगर आप करोगे इस इसको, तो बेटा, क्या हैगा, कोई बच्चा बता सकता है, बी नॉट, E की पावर आईटा, KZ माइनस ओमेगा T, इन्टू बेटा, माइनस आईटा ओमेगा, तो यहाँ से हमें पता लगा, कि अगर मैं इसको T के रस्पेक्ट में करता हूँ, तो आप बेटा, क्या लिख सकते हो, आईटा, माइनस आईटा ओमेगा लिख सकते हो, means, curly by curly Z की जो आईगन वेल्यूज है, वो आईटा इन्टू के हैं, और curly by curly T की जो आईगन वेल्यूज है, वो आपकी आईटा इन्टू ओमेगा है, वो भी माइनस आईटा इन्टू ओमेगा है, तो इस चीज़ को बेटा, हम बर्पूर मात्रा में इस्तमाल कर सकते हैं, इस कज्सक्राइब ये डिले लोल्साइठ तर ये 9 तो कुलीज़ वेव उसका प्रोपोगेशन बेकिक क्लिया इसका आएटा इनक्तुत इसका आब तो केज़ी सब्ध प्लिप वेटा मैं कहें पर में तो का मतलब यहां पर मैं के समझे होगा तो काम करते हैं क्योंकि हमने रेक्टोंग और वेवगाइड में इसके केजी लेकर चले तो यहां भी मैं इसके नोटेशन केजी लेकर चलूंगा तो देखना भीटा 3A 3B 3C आपकी किस तरीके से तब्दील हो गई देखना भीटा सो एक्यूवेशन 3A मेरे खाल से बन सुकी है वन बाइ आर कर्ली EZ बाइ कर्ली 5 बताना बेटा हाजी कर्ली बाइ कर्ली जैडी की जगा क्या आएगा बेटा आउटा केजी E5 is equal to minus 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 plus हो जाएगा बेटा तो आइटा ओमेगा एड़ बी आ इस इस इक्वेशन का बहुत जादा इस्तमाल करने बाला हूँ similarly बेटा अगर मैं इस 3B के अंदर इस इक्वेशन को पुट करता हूँ तो वटा ही गैट बेटा देखना जगा बेटा कर्ली बाइ कर्ली जैडी मतलब आइटा इन्टो केजी इन्टो मेरे बेटा ER minus कर्ली बाइ कर्ली आर इस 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 इपके अइटा ओमेगा और वी जैडी इस इस मैं इक्वेशन नंबर 50. बटा देखेगा यही बनी क्या आप्ती जैडी बताओ बटा अगर मैं इस 3C में पुट करूंगा तो 1 बाइ आर कर्ली बाइ कर्ली आर R E 5 minus 1 by R कर्ली ER by कर्ली पाइ is equal to आइटा ओमेगा बीजेड यह आपकी मेरे खाल से बेटा इक्वेशन बन चुकी है 5th C एकिन पेटा मैं यूज करूंगा 50 और 50 और 50 बीका ही बर्पूंगी इन ही का आप रादा यूज करते है 50 और 50 और 50 बीका खीक है अब हमने 50 और 50 और 50 बढ़ा लिए सिमिलरली बेटा सिमिलरली नोट कर लिया है यहां तक आपने बताओ प्लीज यहां पर 4A, 4B, 4C करो इनकी एक्वेशन भी बेटा आपकी मोडिफाई हो जाएगी कैसे जड़ा देखते हैं सेम जैसा कांग हमने रेक्टेमुलर वेवाइड में कीया था हम यहां कर रहे हैं बस वहां पर कर्टिशन कोरडिएट थे यहां पर वो स्लेंट्रिक्ल कोर्डिएट से हैं तोंकि हम स्लेंट्रिकल वेवाइड पढ़ रहे हैं तो अगर देखते हैं, मैंने जटक्ड कया बताया कि करली घरड को तो मैं आयटा की जी से रिप्लेज कर दोगा और करनी घरडिक हो में मैं ऐलकी टो मैं माइनस ऑइता ओमिका से रिप्लेज कर दोहाँ इतो बाट कहीए तो fourth equation क्या बढ़ चुकिए बेटा, देगना 1 by r Curly BZ by Curly Phi minus Rita KZ into Beta B5 is equal to 1 by C square or minus Rita Omega or beta kya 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 ier this is my sixth A equation इस इक्वेशन में यह चीज़े पुट करता हूं तो सेम 1 by R, curly by curly R, R B5, minus 1 by R, curly BR by curly I, is equal to minus I to omega by C square, और मेरे बेटा EZ, यह मेरे एक्वेशन 6th C बन चुकी, तो मैंने 6th A, 6th B, 6th C equation बना ली, 5th A, 5th B, 5th C equation बना ली, इन एक्वेशन का बेटा में खुब इस्तमाल कर लिए। मेरे जितना मन करेगा, इन एक्वेशन का में इस्तमाल करूँगा, क्योंकि मेरा मोटिव समझो, बेटा, मेरे को निकालना क्या है, मैंने बताया, मैंने को E, R, 5 और E, R, 5 निकालना है, E, R, 5 कैसे निकलेगा, जब E, R निकल जाएगा, और E, 5 निकल जाएगा, तो मेरे को कहीं ना कहीं E, R और E, 5 की वैल्यों निकालनी है, तो बेटा, इन एक्वेशन से मैं E, R और E, 5 निकालूँगा, बेसिकली मैं यूज करता हूँ, 6th A और 6th B एक्वेशन का, और बेटा, पीच्छे जो 5th A और 5th B एक्वेशन आई थी, इन दोनों इक्वेशन का, इस्तमाल करके, बेटा, मैं E, R और E, 5 निकालूँगा, इन टरम्स ओफ E, Z एड एड, D, आफ्टर डेट, बेटा, मैं अग 5th A, 6th B और 5th A, 5th B जो इक्वेशन बेटा, आमने जो बनाई थी, वो इक्वेशन बता सकते हूँ, क्या थी, हाँ जी, लास्ट क्लास में जो हमने एक्वेशन बनाई थी, वो शायद बेटा मैं एक बार लिखता हूँ, शायद यह थी, क्या आप देखना, 1 by R, 1 by R, कर्ली EZ by कर्ली थीटा, आप बस जस्ट मैच करना, क्ये एक्वेशन यही थी, 1 by R, कर्ली EZ by कर्ली पाई, माइनस आइटा केजी, E5, is equal to आइटा ओमेगा, BR, दूसरी एक्वेशन, आइटा केजी, E-R, माइनस कर्ली E-R by कर्ली R, is equal to आइटा ओमेगा, कर्ली E-Z, कर्ली E-Z, आइटा, अब सही है, हाजी, B5, यह सर, ओके बेटा, यह equation number कौन सी थी थी, फिफ्ट A थी, कौन सी थी बताना, हाजी, कौन सी equation नाम दिया था इसको, बता बेटा, क्या नाम दिया था थी, फिफ्ट A, और यह equation मेरे खाल से, बेटा, फिफ्ट B, राइट, उसके अलावा बेटा, फिफ्ट C का कोई यूज नहीं होता है, आप मेरे को 6th A और 6th B equation और लिखातों, बेटा, तो साइद मेरे ख्याल से, 1 by R, कर्ली BZ, by कर्ली Pi, माइनस आइटा केजी, B5, is equal to, आइटा, ओमेगा बाइसी स्केर, बेटा, माइनस आइटा, ओमेगा बाइसी स्केर, सही लिख है हमने, बता ना, बेटा, माइनस आइगा सर्म, माइनस आइगा, ओके, इन्टू मेरे बेटा, साथ में कितना है, बताओ जल्दी से, B, R, ओके, यही है, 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 यहीर, E, R, E, R, yes, बेटा, एक पर मेरी इस बात को चेक करना, प्लीज, कि ऐसा तो नहीं था, एक एक वेक्वेशन बेटा और थी लाष्ट की एक वेसंट पताओ जिसको मैंने सिफ्ट भी नाम दिया था यह आए रटा केजी यह ना बेटा वेक्वेशंट से बी आर मैनस कर्ली एजड बाइ कर्ली ले वेगेन से ड़टार इस एक्वल टू माइनस आइटा ओमेगा बाइस्ती स्केर इन्टू बेटा बीफाइड प्लीज देखना बेटा शिच्ट भी यह है क्या प्लीज चेक करो बेटा पर यह एजएड की जगेड़ बीजएड़ आई बेटा निकालना क्या है हमें निकालना है ER EV BR और बीफाइड यह चार ट्रम बेटा निकालने हैं याद गरो पिछली बार हम BX BY EX EY ऐसे निकालते थे वो ही हमें चार ट्रम होक्ति बार निकालने हैं तो बेटा जल्दी से बताओ कोई दो-दो सबसे पहले एको लेता हूं में और मैं लेता हूं और कौन सी नों बताओ फिफ्ट ए एंड शिक्स भी इन दो इक्लेशन से मैं कुछ काम करता हूं जो मैं फिफ्ट ए से अगर बी आर इंडी निकालो और उस बी आर को वेटा में यहां पर पुट कर दो तो क्या मेरे पास इफाई नहीं आजएगा तो पताओ तो फ्राउं सिस्टए एगर मैं बी आर की वेल्यू लिखता पैलियार की वेल्यू वन-पोन आयोटा उमेगा वन बाई आट कर ली इजड बाई कर लुटा मेरे साथ करोगे तो आपको भी इंट्रेस्ट आएगा आटा केजी इफाइग प्यार की वैल्यू बेटा तुटे सही आएगी देखता और इस वैल्यू को मैं 6 भी के अंदर पुट कर देता हूँ पुट इन 6 भी तो वट आई गैट बेटा मुझे क्या मिला जरा देखना जरा जैसे मैं 6 भी में पुट करूंगा मेरे पास एक्वेशन आए कि मैं दूसरी पैंसे बनाता हूँ तक कि कन्फिशन ना हो आउटा केजी अपन बेटा आउटा ओमेगा बहुत अच्छी बात है वन माइनस आईटा केजी इफाइब माइनस कर्णी बीजेड बाई कर्णी आर इस एक्वेल टू माइनस आईटा ओमेगा बाई सी स्केयर और मेरे बेटा इफाइब अब मैं इस इफाइब वार टू ओर इधर लेक्यांगा तो थोड़ा सा अच्छा सा एक्स्पेशन मेरा बनेगा बीटा आयोटा से मेरा आयोटा कट गया तो पहली ट्रम बनेगी बीटा केजी बाई उमेगा इंटू 1 by R कर्ली EZ by कर्ली I माइनस कर्ली BZ by कर्ली R और इधर मेरा बनेगा माइनस आयटा ओमेगा बाइसी स्केर E5 और वो जो ट्रम आएकि इधर जाके पलस हो जाएगी देखो ज़रा क्या आएगा अंदर केजी का तो स्केर हो जाएगा और नीचे मेरे खाल से वेटा उमेगा आजाएगा तो थोड़ा साइस को रियरेंज करते हैं मैं और पैंइ उसकर लेता हूं मैं कोमन क्या निकालता हूं करता हूं कि उमेगा वन पाई आ कर ली ईजड़ बाई कर ली आई माइनस कर ली इजड़ बाई कर ली आई यह तो बिटा इदर आगिया ऐखरम्न और एक विटा के नीच झेए अमेगा पल्स या अगर मैं इस कुछ तरीके से लिखता हूं अगर मैं यह common लिया है तो यहां पर बचा स्केर अपोन सी स्केर और दूसरी ट्रम बचिए माइनस स्केर और ईफाई आ गया बार देखना यहीं बचेगा कि हां जी तो यहां से मेरा ईफाई का एक्स्प्रेशन आया इफाई इस इक्वलटो वेटा यह उमेगा बाई निच्चे माइनस आएगा वन अपोन आयुटा कित जाके हाजी वेटा ऐसे आएगा ने निच्चे देखो के जी पाई ओमेगा चलो में एक स्टैप लिख देता हूं कोई दिक्कत नहीं है कोई जल्दी नहीं है इफाई माइनस करनी बीजड़ बाई करनी कार स्लेपस थोड़ा से लंबा है इसलिए हम रेगुलर पड़ा रहे एक ट्रम निच्चे और क्या है माइनस आयोटा वाइक प्लीज बीटा चेक करो कि यहीं आएगी है नहीं आएगी आएगी आजी बताओ बीटा थोड़ा सा रियरेंज करके अगर आप लिखना चाहो तो आयोटा अगर आपको अच्छा से लिखना चाहो बीटा तो मैं थोड तो थोड़ा सा मैं इसको और अच्छा सा रूप लाता हूं इस एक्वेशन का थोड़ा सा और अच्छे से रूप लाता हूं इसका इसका इफाई इस एक्वेशन को यह वन अपन संथिंग है तो उमेगा उपर चला जाएगा माइनस को मैं अंदर एडिजेस्ट कर देता हूं और तो यह कुछ इस तरीके से लिख सकते हो पहली ट्रम्प बनाने में टाइम लग रहा है क्योंकि हमें फॉम पढ़नी है कि किस टाइप की फॉम बनाओ बाद की ट्रम्प बनाने में कोई दिकत नहीं आए और अंदर क्या बच गया मिटा केजी बाई ओमेगा वन बाई आर करली इजडड़ करली आई माइनश करली वी जड़ वािक रूप बनाउटा की वेल्यू बता सकता हो कोई बच्चे हाजी वेटा वन अपोन आउटा कीवेल्यू कर देंगे उपर वाले माइनस को और अपॉन केजी स्केयर माइनस ओमेगा स्केयर अपॉन सी स्केयर और अंदर मेरे बेटा कर ली बीजड बाई कर ली आर माइनस कर लिया मैंने केज़ी बाईवेगा वन बाई आर कर ली इजड बाईब कर ली इश में अके कते north the कि मुझे निचे अमेशा केजी स्केयर माइनस में जैसे टाइप सब्सक्राइब करूंगा तो मेरे पास E5 की वेल्यू को प्लीज वेरिफाइब करो क्या आप मेरी वेल्यू से सहम मत होंगे वेल्यू से सब्सक्राइब निकाली और उसको इसमें पुट कर दिया आगे चले थोड़ा सा अगली ट्रम निकालते हैं यह ट्रम प्लीज बिटा सभी वच्चे याद रखेंगे मेरे को लिखवाएंगे लाश्ट में आज की क्लास के अंत में यह चारू प्रम्स वेटा आपको लिखवानी है मेरे को इस ट्रम को मैं उपर ही लिख देता हूं कि एफाई का हम रजल्ट निकालके लेकर आये हैं आयोटा ओमेगा अपोन केजी स्केर माइनस ओमेगा स्केर सी स्केर ताकि भूलना जाएं इस ट्र स्केर माइनस केजी अपोन ओमेगा वन बाई आर कर ली इजड़ वाई कर दी है कि हमने इफाई निकाल लिया हमारा मोटी पूरा होगे पहला चलो और कुछ निकालते हैं बहुत चीजें निकालने हैं तीन चीजें और निकालने हैं अगेंगे वसके निकालने का निकालने करें बेट अब की बार बेटा इफाई को श्क्त करते हैं तो बताव बेटा इफाई अगर में निकाल ओन फिफ्ट फिफ्ट एफिफ्ट एफिफ्ट एगर निकालों तो बेटा मेरे ख्यासे 1 by R करली एजड बाइ करली पाई बेटा माइनस आइटा ओमेगा बी आर और बेटा साथ में कितना 1 upon आइटा केज़ देखना बेटा ये चीज़ आएगी क्या लें चेकिट में बेटा ये फाई इस एफाई को बेटा केज़ी आर माइनस करली बीजड बाइकर लिए इस इकूल टू माइनस आइटा सब्सक्राइब करेंगे तो निच्चे ट्रम पढ़िए आयटा के जी मुझे बहुत काम आएगा इसका और वन बाई आर करली ईजड बाई करली आई माइनस आयटा ओमेगा बी आ दिखो और चलू पियर वाली ट्रमस एक साइड दिखो और डिं देखना क्या है ओमständर सिण जाएगा तो जाएगा माइनस आयटा भी है एक ऊमेगा यह है एक ऊमेगा स्केर है सीज स्केर है और नीचे बेटा के स्केयर के जी वन बाई आर करली इजड बाई कर ले आई और दूसरी उधर से ट्रम आगी पलस करली बीजड बाई कर लेखना बेटा मैंने तो बिल्कुँ सही लिख पाए मेरी तरफ से आप एक पर चैक की जिए कोई जलती तो नहीं हो गई हमसे अंजी पताओ बेटा तो बेटा ओर थोड़ा सा रियरेंज करेंगे क्योंकि लास्ट में मक्सद है बेटा मेरको केजी स्केयर माइनस संथिंग करने वारी फोर्म बनाने पहली वारी जो ट्रम है उसमें से में कुछ कॉममन लूंगा और क्या कॉमन लूंगा जारा दे जांसे बिलेंगे एक तो मैं हरता कॉमन लेकता हो फिटा और एलमा क्या कुमन लूंगे तो बताना बैटा क्या फोंगा क्या ऑश्ट जी हांजी बता निक Анд एट जी स्केयर बी और्ड रवी प्र भी संदे हैंना गैजी स्kitर माइनसों ओमेगा स्केयर अपाउंड C स्केयर आइठ इधर सारी फार माइनस ओमेगा सी स्केर टेजी वन बाई आ करली इजड बाई करली पलस करली बीज्ड बाई करली प्र टेट बी आर की वैल्यू आई बी आर की वैल्यू जो माई आई वह कितनी है सौरी ट्रम को अगर हम निच्च ले जाएं तो एक तो बिटा पूरी ट्रम को इसको पूरी ट्रम को निच्च ले जाएंगे तो बिटा यह आयटा-बाई-ग तो सब्सक्राइब करने के लिए बताओ ओमेगा वाई सी स्केर केजी वन बाई आर करली इजड़ बाई करली पाई इस तरीके से मेरी चीज़े एड़ेस्ट हो जाएगी यह मेरी बेटा बी आर की वैल्यों आप एक पर चेक कर लो कोई हमने मिश्टेक तो नहीं गरती बेटा जी कि चेक करो सभाश बेटा जश्ट में बी आर के साथ जो ट्रम में उसको नीच्चे लेक कि आया तो आयटा वाई केजी नीच्चे आएगा तो केजी तो उपर चला गया और वन अपन आइटा को मैनस आईटा रीप्लेस कर दिया तो आइटा केजी रह गया माईनस को अन्दर अधर बताओ इन चीजों का हम फूब पर पूर इस्तमाल करेंगे बताओ किस की ट्रम्स में आया है याद करो पहले एक्स-ई-वाई निकालते थे वह ईजड और बीजड की ट्रम में आता था तो चीजें सेम है अगर देखा जाए तो दो तो बहुत सारा काम अच्छा सा कर लिया अब हम करते हैं फिफ्ट बी और शिक्स पेस चलो बीटा में रेस करता हूं हम आगे का काम करते हैं साथ साथ करते हैं ताकि माइनस प्लस की गलती ना हो और हम की एक्वेशन्स तक भी पहुंच जिएंगा कि इरेस कर दो बिटा में बियार कि यसर ओके इसको इधर ही बोक्स बनाके रख लेठा हूं ताकि इन फ्यूचर बिटा में इन चीजों को क्या कर शकूआ यूज कर सकते हैं अब मुझे 5th B और 6th A यूज करनी है तो बाकी मैं सब किसी को बिटा हटा देता हूं थाकि थोड़ा साफसा कान कर सकूंद और एक बार यह जो 6th A है इस एक्वेशन को मैं उपर लख लेता हूं ताकि थोड़ा समय और मेरे पास स्पेस निकल के आजाए और यह है फिर्ट यह आइटा ओमेगा बी क्या है देखना हाँ जी बेटा बीफाई है इस देखो मैंने उपर लेख लिए ताकि मेरे पास स्पेस निकल आए और मैं अब इसको अच्छी से काम कर सब्सक्राइब जब करते है बेटा फिफ्ट बी से अगें बेटा मैं बीफाई की वैल्यू निकलूंगा और वो शिक्स अ में पूट कर रहा है फ्रॉम एक्वेशन फिफ्ट बी अगर बीफाई की वैल्यू निकाल रहा है तो क्या आएगा बेटा वन अपोन आयटा ओमेटा आयटा केजी एया माइनस कर ली इजड़ बाइड कर ली आएगा बता बेटा आया निया है पुत इस वैल्यू पुत इस इन एक्वेशन 6th A इस बीफाई की वैल्यू को में 6th A में पुत कर दो तो वटाई गेट बेटा वन बाई आर कर ली बीजड बाई कर ली आई माइनस आयटा केजी और बीफाई करेंगे तो बेटा आयटा ओमेटा आयटा केजी यार माइनस कर ली इजड वाई कर ली आर इस इक्वल टू माइनस आयटा ओमेगा इयार अब बेटा यार वाली ट्रम्स एक साइड लिखेंगे तो मैं आयटा से आयटा तो कैंसल कर डालता हूं और यार वाली ट्रम्स अगर मैं अब वाली ट्रम्स एक्वल ट्रम्स आयगी बेटा वर दूसरी माइनस आयटा ओमेगा विटा मैं कोई दी सीच की शेयर स्करिया है डेया यहां सीचेर आटए अपैं यहां सीच के आयगा इस एमें निचे सीच्छेफ़ एम अपोन सीच्छेटर और इंधर वाली ट्रम्स फोल दीन वाली बाए कि प्लस कि प्लस के जी यह गागा प्लस के जी बाई ओमेगा कर ली माईनस प्लस कि कोई गलती ना हो जाए हम से बस इस ती सिघा नोट कि बटा सभी आम नहीं तक है जी बताओ बिटा यार क्या कोमल ले ले पेटा पहले में से यार आउटा बाई ओमेगा कोमल ले लेता हूँ तो मेरी फोम बने के बिटा केजी स्केर माइनस ओमेगा स्केर सी स्केर वन बाई आर करली बीजेड बाई करली फाई पलस केजी बाई ओमेगा करली इजेड बाई करली आर यह फोम मेरी बन चुकी यह बिटा तो यहां से अगर मैं इयार का एक्स्प्रेशन लिखना चाहूँ तो वन अपों केजी स्केर माइनस ओमेगा स्केर अपों सी स्केर और देखना विटा आयुटा बाई ओमेगा देखो ऐसे आएगा आयुटा बाई ओमेगा तो यह उमेगा तो उपर चला गए विटा और वन अपों आयुटा कितना बढ़िए विटा माइनस आयुटा बढ़ के साही ने तो बहुत बाहर ही लेता हूं 1 by R Curly BZ by Curly 5 Plus KZ by Omega Curly BZ by Curly R में यहां से आयटा by omega को मैंने क्या लिखिया बेटा omega उपर चला गया है ना और वनपोन आयटा को माइनस आयटा लिखिया तो माइनस आयटा को मैं अंदर रेड़स्ट नहें कर सकता हुए तो मेरे पास यह form बन चुक्त हमने फाइनली यार भी निकाल चुक्त है यार का एक्स्प्रेशन भी फाइनली हमारा आ गया कितना बेटा माइनस आल्टा ओमेगा के जी स्केर माइनस ओमेगा स्केर सी स्केर कि वन भाई आ र करली बीजड पाय कर लिफाई इंको रट तो आप सकते ही नहीं किसी तरीके से है ना तो निकालना आसान है इस चीज़ को रटना मुश्किल तो इसलिए विटा मुट निकाल लेंगे कहीं भी अगर यूज होगा तो आपने रटना पना कर दो जल्दी बताओ टाओ तो अधर कर अब मैं वे शोट वी से निकाल के लिगा हो और चीज़ निकाल के लिकाओँ और फिफ्त वीच थी बताओ स्वाश वेटा बताओ वेटा चल्ड तो अब हम फिफ्ट भी से बताओ वेटा निकालो या बीफाई निकालो बता ना अरे बोलो या या तो या अगर निकालेंगे तो इतना आएगा बेटा बताओ जल्दी से वन अपोन आल्टा केजी और अंदर बेटा आल्टा ओमेगा पीफाई पलस करली इजड़ वाई करली पार यह आएगा यह और इस यार की वेल्यू को मैं 6a में पुट कर दूँगा इस वेल्यू को पुट करता हूं मैं 6a में 6a तो बटे आएगा वन बाई आर करली बीजड बाई करली पाई माइनस आएटा केजी बीफाई माइनस आएटा ओमेगा बाई सी स्केयर और निच्चे बेटा एक आएटा केजी ओरा चुटा है आएटा उमेगा बीफाई पलस करली इजड बाई करली पाई मैंने 6a में पुट कर दी इस इयार के वैल्यू निचानए अब बीफाई वारी ट्रॉम्स को एक साइड लेलो लो बेटा लेलिया मेले तो अगर मैं बीफाई वारी ट्रॉम्स को एक साथ लूँगा तो मुझे देखें और बीफाई के साथ देखो मेटा माइनस अगर्टा ओमेगा स्केर सी स्केर केसी तेखो बीटा राइट साइड में यह ट्रॉम्स मिली और इसको भी मैं राइट साइड में ले जाओंगा तो पलस आइटा केसी बीफाई के साथ तो यह चीज मिलेंगी बीटा मैं राइट साइड में ले गया हूँ और बाकी चीज को मैं लेट साइड में लूँगा तो वन बाई आर करली बीजड बाई करली फाई एक तो यह ट्रम बच गी बिटा और एक मैं इस ट्रम को इधर ले आ करली इजड बाई करली फाई प्लीज चेक करो बीटा यही बनेगा क्या हां जी चेक करो बीटा कोई गलती कर नहीं कर भी अजी अब हम पहली वाली द्रम में कोमल लेते हैं बीटा माइनस आयटा बाई केज बीफाट यह कॉमल लेते हैं क्यों लिए बीटा ही कॉमल थाकि मैं यहां पर फोंब बना स्कूप केजी स्केर माइनस देखो बीटा माइनस आयटा लिया तो यह माइनस वाला प्लस हुजाएगा प्लस वाली ट्रम माइनस में तो माइनस इसको माइनस लेने की जूर्त नहीं है इश्ट हमने आयटा बाई केजी इन लिया तो पहले ट्रम मेंस घ्या गया बीटा आयटा बाई केजी बच गया तो minus omega square by c square is equal to 1 by r curly bz by curly pi plus omega c square curly ez by curly i मेरी यह फोर्म बढ़ी बेटा तो finally we get b5 is kg square minus omega square upon c square और बेटा देखो iota by kg आएगा तो आप अच्छे से समझ सकते हो मैं इसको minus iota kg लिख दो बेटा हाँ जी देखो बेटा iota by kg आएगा तो kg पर चला जाएगा और 1 upon iota को मैं इसके साथ देख लाँ हाँ जी पेड़े प्लस का ही बचा है न सारा 1 by r curly bz by curly i omega by c square केजी और बेटा कर ली ez by कर ली ये form बेटा मेरे पास है बच चुपी ले this is the value of this basically हमने काम कर लिया जो करना था मैंने values हैं वो निकाल लिया है किसकी बेटा मैंने e5 निकाल लिया है मैंने er निकाल लिया है मैंने br निकाल लिया है बेटा और मैंने b5 निकाल लिया है और आप देख सकते हो इस er e5 b5 सब के अंदर बेटा e z और bz इन वो रहा है मैं अगर मेरे को e z और bz की value मिल जाती है तो मैं इसमें put करूँगा and I can easily get er और e5 b r और b5 मैं easily बेटा यहां से ओप्टेड कर लो तो next class में बेटा हम TE mode और TM mode बढ़ेंगे एक में e z को 0 करेंगे एक में bz को 0 करेंगे और फिर बेटा इन equations का एक नया सब्रूप हम बढ़ेंगे बताओ बेटा कहीं minus plus की mistake तो नहीं हो गई हाँ जी check करो बेटा अब बेटा इन equations को नाम और देतो नाम और देतो बेटा E R को E 5 को 7 B दे दो B R को 7 C दो और B 5 को 7 दे दे कल की कर्षा में बेटा मैं आपको इनहीं equations से लेकर 7 A, 7 B, 7 C और 7 B equations को लेकर हम आगे बढ़ेंगे और इनहीं से बेटा हमें values को put करते चले जाएंगे और हमारे results साथे चले जाएंगे तो आज की क्लास में basically हमने E R, E 5 B R, B 5 इनहों की values निकाली ठीक है? By using the Maxwell equations In the next class we have study about the modes TE modes और TM modes और उन modes में जो E Z हमें चाहिएगा उस E Z को निकाल के लिए के आएंगे बेटा using the boundary conditions or using the equation of the wave और उसको यहां पर put करके हम सब कुछ है निकाल के ले आएंगे तो यह कुछ पेटा आज की गलास तक काम था किसे बच्चे को समझ में नहीं आया हो तो प्लीज आपने आप पूर सकते हो प्लीज आपें प्लीजे में हो प्लीजब से क्या आपवोआव uh घसको फ्लीजर